नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं अपना इडियो चला गाउनोटो दोस्तों आधी की इस वीडियों हम आपको बताइए कि आपकोई भी गाड़ी है जो बबलेंग करने लगे तो क्या रीजन होते हैं कि अमारी गाड़ी बबलेंग करने लगती है तो सबसे पहले आपको बता देते के बब्लिंग चीज होती क्या है ठीक है तो एक्जापल के तौर पर मेरे पास यह इस प्लेंटर वाइक हो और इस इस फ्लेंटर वाइक को हम 30-70 की इसे कि रहे और सब्सक्राइब आगे सियातर आहto. तो सबसे पहले यह front wheel देख रहे हैं इस wheel को हमें पकड़ना है अपने एक आप से इस प्रकार से एक आप से हमें पकड़ना है और left or right side हमें हिला कर देखना है कि हमारा tire है वो हिला है कि नहीं अगर हमारा यह जो wheel है वो left or right side हिला है तो समझ जाओ हमारी bearing है वो खराब है अब यह tire नहीं हिला है इसकी bearing है वो हमारी wheel की ब्रुकल सही bearing है ठीक है अब करते हैं पीछे पर यह को check तो इसी प्रकार हम पिछले पर यह को check करना है tire को इस पकार पकड़ना है और इस पकार पकड़के हमें left और right side की तरफ हिलाना है और हिला यह तो हमारी bearing है वो खराब है और नए हिला है तो सही है देखो इसकी bearing है वो सही है अब हमारी पहले चीज तो हमने bearing चेक कर ली ठीक है तो हमारी गाड़ी इनकी bearing सही है फिर भी बब्लिंग करते है तो दूसरा reason हमें करना है लाइनिंग टार की लाइनिंग ठीक है टार की कौन सी लाइनिंग है देखो हमें पास से दिखा देता हूं दोस्तों यह रही होती है टार की लाइनिंग यह देख पा रहे हैं यह लाइनिंग यह लाइनिंग कहीं पर रिम के अंदर दसी नहीं होनी चाहिए और कही पिंच जूनने के बाद आती है कि कई मेकनिक बाइसे टार की लाने को नहीं बागा थे जो किसे बाएन को में अनहीं पाता है यह तो यह जो टार में यह ज那么 कहंब और शुट से जाता है तो यह तार है नहीं से फ से सशाल करने हैं पर прошлसके नहीं। ठीक है चौत्य प्रोंट में पर्यों को गुमाना है और कहीं पर एक जग्या पर आखे LEFT की तरफ रहे हिल घाता है एक जगह से टेशल जाता है इस परकार से तो समझाओ हमारे जो विल हो उस विल में हमारी लेक इस प्रकाल से हमने फ़िकि चार पॉंट और हमारी या कि χण करना है टाइर प्रेशर डोता है TB में जो हवाग होते है उस में अगले अगले टाइर में स्प्लिंटर डियेक्स करना चंहीं होता है फिर पॉंट रहना चाहिए और फिचले में 45 पॉंट रहना चाहिए तो नेक्स्बिन क्या होता है वह उता है सुर्ण अर्म जिसे जूला बोलते हैं कई में केसे केची केची में भुछ लगे होते हैं दोसतों यह एक लेबस साथ की तरफ भूस लगा है और एक बाइक और यह तरफ एक कि तरफ यह दोस्तों अल्बूच को हमें देहना है कि इस शुत करना है जैसे कि अभी अवने बैरिंग चेक्ष तहीं तो पीछे से हमें 50 से पकड़ के लाना है और यहां से अगर सुम्हारम इला है तो समझ जाओ कि इसके यह सुम्हारम के बुच है वो खराब है हमें बुच डालने होंगे ठीक है यह 6 पॉंट हो गए दोस्तों 6 पॉंट को बहुत ही अच्छी तरीका से आपने अगर देख लिय यह दोस्तों 7 पॉंट होता है यह देख पा रहे हैं यह वाला इस्सा इस प्लेंट का यह हमारी गाड़ी आए वो लेट लेट साथ की तरफ गिर जाती है तो यह जो बारे लंबर के बोल्ट लागा हुए है यहां पर चाड़ी आड़ में यह बोल्ट अंदर की तरफ से संटार यह जैसे जैसा पूरेक लेते हैं तो फीचे से कभी को आरेक लेट लेते टो टारку से क्विक हरो जाता है तो गाली बबलम लेग्स कर जाती है तो इससी कर आप कर जाती है और पीछे से आपकी गाड़ ब्रेक लेने पर बावलिंग करती है तो इसी समझ जाओ कि यहांसे हमारा चीमटा है वो टूटा हुगा होगा या फिर एक्सल जमेट चेक करना है यह रही साथ पॉइंट ठीक एन चेक करना है